नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ गेहूँ आटे का एकदम दानेदार टेस्टी लड्डू। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले चूल्हे पर एक कढ़ाई रखेंगे और अब इसमें डालेंगे एक कटोरी गेहूँ का आटा। आटा मैंने यहाँ पर छान करके लिए है। तो पहले कढ़ाई को गर्म होने देंगे। कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें एक कटोरी गेहूँ के आटे छान करके डाल देंगे, या फिर आप जितना लड्डू बनाना चाहते हैं उस हिसाब से यहाँ पर आटा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो नाप के लिए आप अपने घर का कोई कप या कटोरा सेट कर लीजिएगा, उसी से सारा नाप कीजिएगा। इस तरीके से आपका लड्डू एकदम परफेक्ट और टेस्टी बनकर तैयार होगा। दोस्तों, गेहूँ आटे का लड्डू खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे बनाने का तरीका भी एकदम आसान और यूनिक है। तो मैं आटे को कुछ सेकेंड तक भून ली हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच बेसन। तो आटे में बेसन डालने से लड्डू एकदम खुशबूदार और टेस्टी बनकर तैयार होगा। अब मैं इसमें एक चम्मच बेसन और डाल रही हूँ। अगर कटोरे से बोले तो हमने इसमें एक चौथाई के करीब बेसन डाले हैं और बेसन को लगातार चलाते हुए लगभग दो मिनट तक भून ली हूँ। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। घी डालने के बाद अब घी को आटे में अच्छे से मिक्स करेंगे और अब आटे को लगातार चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर भूनेंगे। अगर आप इसमें घी के जगह तेल या बटर का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो अब आटे को तब तक भूनेंगे जब तक इसमें घी अच्छे से मिक्स हो ना जाए, यानी घी को आटा बढ़िया से सोख ले तब तक हम इसको चलाते हुए भूनते रहेंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही भूनेंगे, तभी आटा अच्छे से भुना जाएगा और इसका लड्डू भी खाने में टेस्टी लगेगा। अब इसमें थोड़ा सा इस तरह से जगह बनाएंगे, यानी आटे को इस तरह से साइड कर देंगे। तो अब इस तरह से इसके बीच में डालेंगे एक चम्मच घी। तो यहाँ पर घी थोड़ा सा जमा हुआ है, अगर यहाँ पर डाल देंगे तो ये पिघल जाएगा और जब हम इसको मिक्स करेंगे तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो अब घी को आटे में फिर से मिक्स करेंगे और इसको लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे।
तो अब आटे को तब तक भूनेंगे जब तक घी को आटे अच्छे से सोख ना ले। तो इसे लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे और इसको हल्का हल्का इस तरह से दबाते रहेंगे, क्योंकि हमने जो फिर से आटे में घी डाले हैं उस वजह से इसमें थोड़ा सा गुठलियाँ पड़ने लगा है। तो इसको हल्का हल्का इस तरह से दबाते हुए चलाएंगे ताकि सारा गुठलियाँ अच्छे से टूट जाए और इसको बढ़िया से भूनेंगे। तो हम ये प्रोसेस थोड़ा देर तक करते रहेंगे, यानी जब तक आटा अच्छे से भुन ना जाए। तो अब मैं इसमें फिर से एक चम्मच घी डाल रही हूँ। तो हमने इसमें पूरा तीन चम्मच घी डाले हैं। तो हमने आटे में लास्ट में एक चम्मच घी और डाल दिए हैं। तो अब हम इसमें घी नहीं डालेंगे, बस अब आटे को अच्छे से भूनेंगे। जब आप आटे में इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके घी डालिएगा और आटे को भूनिएगा तो आपका लड्डू एकदम दानेदार, टेस्टी और लाजवाब बनकर तैयार होगा। तो अब हम आटे को बस और थोड़ा देर तक भूनेंगे। तो जब तक ये आटे घी अच्छे से सोख ले तब तक हम इसको भूनेंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो टू मीडियम रखेंगे। दोस्तों, आपने तो कई तरीके से गेहूँ आटे की लड्डू बनाकर खाए होंगे, लेकिन आप लोग एक बार मेरे तरीके से बनाकर खाइएगा। शायद आसान तरीके से बनने वाली ये एकदम यूनिक स्टाइल की लड्डू पसंद आए। तो आटे को अच्छे से भूनेंगे और इस पूरा प्रोसेस में गैस का फ्लेम एकदम लो टू मीडियम ही रखेंगे। तो जब आप आटे को अच्छे से भून लीजिएगा तो आटे से एकदम सौंधी सौंधी खुशबू निकलेगा। तो देखिए मैं यहाँ पर आटे को एकदम अच्छे से भून ली हूँ और इसका कलर भी देखिए एकदम लाइट गोल्डन आया है। तो हमने आटे को एकदम लाल होने तक भून लिए हैं। अब गैस को बंद कर देंगे और आटे को थोड़ा देर तक चलाते रहेंगे, क्योंकि अभी कढ़ाई बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो हल्का सा ठंडा होने के बाद अब इसको किसी प्लेट में निकाल लेंगे, क्योंकि ये कढ़ाई में जल्दी ठंडा नहीं होगा। तो सारे मिश्रण को इस तरह से प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहे तो इसको जल्दी ठंडा होने के लिए पंखे के नीचे भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर ये हल्का सा ठंडा हो गया है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। तो घी को इस तरह से थोड़ा सा आटा डालकर चम्मच से पोंछ लेंगे। तो यहाँ पर घी हल्का सा गर्म में ही डालेंगे। अब घी को आटे में अच्छे से मिक्स करेंगे तो मैं इसको आसानी से छू पा रही हूँ, यानी हम मिश्रण को इतना ठंडा रखेंगे कि हमारा हाथ आसानी से सह ले। तो मैं इसको आसानी से छू पा रही हूँ। तो अब आटे में घी को मसलते हुए अच्छे से मिलाएंगे। तो पहले इसको बढ़िया से मसलते हुए घी को आटा में मिक्स करेंगे ताकि घी आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इस तरह से थोड़ा सा आटा लेंगे और इसको बांध कर मुट्ठी में देखेंगे तो ये अभी बिखर रहा है, तो कोई बात नहीं, हम आगे जो स्टेप करेंगे उससे ये अच्छे से बंध जाएगा। तो इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कटोरी चीनी का पाउडर, या आप इसमें चीनी के जगह आधा कटोरी शक्कर को भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। तो आप जितना मीठा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से इसमें चीनी या शक्कर कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब चीनी को आटे में अच्छे से मिक्स करेंगे तो इसको बढ़िया से मसलते हुए मिलाएंगे। दोस्तों, अगर आज की ये छोटी सी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आपको हर दिन नई नई रेसिपी देखने को मिले। तो देखिए मैं इसको अच्छे से मिला ली हूँ। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा दूध। तो पहले इसमें थोड़ा सा ही दूध डालेंगे, यानी एक दो चम्मच के करीब। तो मैं इसमें उबाला हुआ दूध डाल रही हूँ, यानी हम जो दूध उबाल कर ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं वही रूम टेम्परेचर का दूध। दूध डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। दूध के जगह यहाँ पर आप ताज़ा छाली यानी ताज़ा मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मलाई डालने से ये मिठाई और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो मैं यहाँ पर दूध का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालेंगे और दूध को अच्छे से मिलाएंगे। तो यहाँ पर दूध एक साथ नहीं डालेंगे, नहीं तो फिर मिश्रण गीला हो जाएगा और इसे फिर सही करने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा या फिर ये ख़राब भी हो सकता है। तो आप इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ही दूध डालें। तो देखिए अभी यहाँ पर ये थोड़ा सा सूखा लग रहा है, तो इसमें थोड़ा सा और दूध डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आटे में थोड़ा-थोड़ा दूध डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप इसमें दूध नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें मिल्क पाउडर और घी का थोड़ा मात्रा ज़्यादा बढ़ा करके भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा मिश्रण बन कर के तैयार है। तो चलिए अब मैं इसका आप लोगों को लड्डू बांध करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह से थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और इसको मुट्ठी में इस तरह से दबाते हुए हल्का सा गोल कर लेंगे। अब इसको दूसरे हाथ के तलहटी पर घुमाते हुए हल्का सा दबा देंगे और इसको दोनों उंगली के बीच में रखकर इस तरह से घुमाते हुए हल्का सा लंबा करेंगे, यानी इसको थोड़ा सा लंबा कर देंगे ताकि ये देखने में भी अच्छा लगे। तो अब इसको हथेली पर गोल घुमाते हुए सभी तरफ से चिकना करेंगे और इसको हल्का सा इस तरह से दबा देंगे, यानी हम इसको एकदम यूनिक और अलग स्टाइल से बना करके तैयार किए हैं। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो इसी तरह से बाकी के सारे लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे। दोस्तों, आप इस टेस्टी लड्डू को राखी हो या कोई पर्व या त्योहार आसानी से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आप लोगों को एक तोड़ करके दिखा रही हूँ। तो देखिए ये एकदम दानेदार बनकर तैयार हुआ है।